आज हम बताएँगे कि महावीर जी का नाम हनुमान कैसे पड़ा। बाल समय रवि भक्ष लियो तब तीनहु लोक भयो अंधियारो, ताहि सो त्रास भई जग को यह संकट काहू सो जात नटारो। देवन आनी करी बिनती तब छारी दिए दियो रवि कष्ट निवारो, को नहीं जानत है जग में कपि संकट मोचन नाम तिहारो। वाल्मीकि रामायण में एक कथा आती है कि एक दिन प्रातःकाल अमावस्या तिथि थी और हनुमान जी को बहुत भूख लगी थी। उन्होंने उगते हुए लाल रंग के बाल सूरज को देखा और फल समझकर उनके ऊपर वे लपके और एक ही झटके में पकड़कर निगल गए। दैव संजोग से उस दिन ग्रहण भी था। बेचारा राहु जब सूरज को ग्रहण करने के लिए आया तो देखा कि चारों ओर अंधकार है और सूरज का कहीं पता ही नहीं। इससे निराश होकर राहु देवता के राजा इंद्र के पास गए और इंद्र के पास पहुंचकर गिड़गिड़ाने लगे कि आज मैं क्या खाऊंगा, सूरज को तो किसी दूसरे ने खा डाला। यह सुनकर इंद्र राहु को साथ लिए दौड़े। श्री हनुमान जी ने जब उन दोनों को आते देखा तो वे उनको भी खाने के लिए लपके। इस पर इंद्र ने उनकी टुड्डी पर ऐसा वज्र मारा कि हनुमान जी मूर्छित हो गए और इंद्र का वज्र भी टूट गया। तभी से महावीर जी का हनुमान नाम पड़ा। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया।